देखे मेरे को पास कोई अधिकारिक सूचना नहीं है इस बारे में कि ऐसा वो करने जा रहे हैं लेकिन जैसा आप लोग बता रहे हैं ऐसी उड़ती-उड़ती हवा सुनी है ऐसा क्यों किया जा रहा है ऐसा कहा जा रहा है इसलिए किया जा रहा है क्योंकि इंडिया नाम का कई सारी पार्टियों का एक एलाइंस बनाए जिसका नाम इंडिया है तो अगर किसी पार्टियों का एलाइंस इंडिया बन जाता है तो वो देश का नाम बदल देंगे देश तो 140 करूर लोगों का है किसी एक पार्टी का देश थोड़ी है कल मान लीजिए इस इंडिया एलाइंस ने अपना नाम बदल के भारत रख लिया तो फिर भारत भी बदल देंगे फिर क्या भारत का नाम बीजे भी रखेंगे या भारत का नाम फिर क्या रखेंगे मालो इंडिया एलाइंस ने कल एक मीटिंग करके अपना नाम इंडिया से बदल के भारत रख लिया तो क्या यह फिर भारत का नाम भारत बदल देंगे यह क्या मजाक है देश है भई देश इतने हजारों साल पुराना भारत देश है इतनी पुरानी संस्कृति है इतना पुराना हमारा देश है उसका नाम बदल इसलिए केवल बदल के रखा जा रहा है क्योंकि इंडिया कि थोड़े बहुत चार वोट इनके कम हो जाएंगे इंडिया вес बनने से तो वोट कम हो जाएंगे इसलिए भारत का नाम बदल दो यह तो देश के साथ गद्दारी है ऐसा लगता है कि देखें इंडिया इलाइनस के लिए जो इनका response है उससे लगता है कि बहुत जादा बौक लाए हुआ है बहुत जादा बौक लाए हुआ है जिस दिन इंडिया एलाइंस जादा उस दिन उन्होंने एक शगूफा छोड़ दिया one nation one election करेंगे divert करने के लिए attention one nation one election कैसे कर सकते है one nation one election से जंता को क्या फाइदा है कि मतलब मैं अगर आपको कौं वुड्शन करेंगे कोई फाइदा होगा को अदिशा को परिवार को कोई च्वाएधा होगा बच्चों को कोई फाइदा हो गैवा को महता कम हो जाएगी बेरोजगारी कम हो जाएगी वन नेशन वन इलेक्षन का बसे एक ही फायदा है अभी यह इनकोच हर छेछे महीने में जनता के बीच में जाके जनता से कुछ जनता के कुछ काम करने पड़ते हैं फिर यह पांच साल में एक बार शकल दिखाएंगे पांच साल पूरी दुनिया घुमेंगे फिर पांच साल में एक बार शकल दिखाने आएंगे मैं चैलनज करता हूं अगर One Nation One Elections हो गया तो अग्ले चुनावको पहले पांच हजार रुपए का सिलेंडर मिलेगा और अगली बार फिर ये पांच हजार सिलेंडर करें और कहेंगे काम नहीं करना चाहते हैं, पांच साल मत्र घच्च्टी करेंगे और फिर पांच साल में एक बार आके और फिर कहेंगे कि अब उसमें एलजी साब ने कुछ क्वेरी जबाकर भेजी हैं जो भी उनके क्वेरी जवाब मैं आज ही इन से बात कर रहा था मुझे लगता है हफ़ते दस दिन के अंदर इसको लॉंच करेंगे बहुत जल्दी लॉंच करने जा रहे हैं सनातन धरम से, आप मैंसे भी कई लोग सनातन धरम क हुआ है मुझे लगता हमें एक दूसरे के धरम की इज़्यत करनी चाहिए एक दूसरे के धरम के खिलाफ बोलना अच्छी बात नहीं है गलत बात है एक दूसरे के सबको एक दूसरे के धरम की इज़त करने जाए